एक वेक्टर स्पेस वी दे रखा है जिसमें जो एलिमेंट्स आ रहे हैं वो टू बाई टू मैट्रिसेस आ रहे हैं ओवर आर, यानी कि उनके एंट्रीज रियल हैं। और एक आपको सब स्पेस दे रखा है डब्ल्यू वन और दूसरा सब स्पेस डब्ल्यू टू दे रखा है। जो डब्ल्यू वन के एलिमेंट्स हैं वो इस प्रॉपर्टी को फॉलो करते हैं, ए माइनस ए सी ओ डी, इस तरह का स्ट्रक्चर है उसमें जो मैट्रिक्स आ रहे हैं। और डब्ल्यू में जो डब्ल्यू टू है उसमें इस तरह के हैं ए माइनस ए बी और डी। तो सबसे पहले हम dimension of W one निकाल लेते हैं, dimension of W one और फिर dimension of W two निकालेंगे। उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो वेक्टर स्पेस वी है आखिर उसके dimension क्या है। तो यहाँ पर ए बी सी डी कोई भी टू बाई टू मैट्रिसेस, तो हम यहाँ पर चार एंट्रीज पर फ्री हैं, यानी कि ए बी सी डी ये हम इंडिपेंडेंट हैं, कुछ भी चूज कर सकते हैं रियल नंबर में से। तो यानी कि नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट चॉइसेस जो हो जाती है वो dimension हो जाती है, यानी कि इसकी dimension होगी dimension ऑफ वी फोर, जो कि हमसे पूछी नहीं गई थी। हमें जरूरत पड़ेगी dimension of W one के, और डब्ल्यू वन में आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपको पता है ए तो उसका निगेटिव आप कर सकते हैं। तो एक तरह से आपको एक ए की इंडिपेंडेंट चॉइस है, एक सी की और एक डी की, यानी कि dimension of W one जो है वो थ्री हो जाएगा। उसी तरह से आपका dimension of डब्ल्यू टू वो भी थ्री हो जाएगा। अब हमें इंटरसेक्शन की dimension देखनी है, जो W one intersection W two होगा। तो सबसे पहले वो देख लेते हैं मैट्रिक्स किस तरह का होगा और किस प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। तो डब्ल्यू वन के लिए हमें जरूरी है कि यहाँ पर और यहाँ पर सेम एंट्री है, लेकिन डब्ल्यू टू के लिए जरूरी है कि ये वाली एंट्री भी सेम हो, और ये एंट्री आप इस तरह चूज कर सकते हैं, यानी कि दोनों के डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दोनों की प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा, यानी कि ए वन वन और ए टू टू और ये हो गई A, A two three, A two one और ये हो गया ए टू टू। तो डब्ल्यू वन में आप यहाँ पर एंट्री देख सकते हैं, ए वन वन जो है वो negative of A two two है, और डब्ल्यू टू में आप देख सकते हैं ए वन वन जो है वो negative of minus A two one है। इन दोनों प्रॉपर्टी को हमने यूज किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन जो ये ए हैं, एक इसके लिए आप इंडिपेंडेंट हैं और एक डी के लिए, यानी कि dimension of intersection जो है आपकी दो हो जाएगी, dimension of intersection आपकी टू। अब आपको चाहिए dimension ऑफ सम के, sum of subspace, यानी कि लीनियर सम की। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि dimension ऑफ सम की क्या होता है formula, dimension of W one plus W two equals to dimension of W one जो कि थ्री है, dimension of डब्ल्यू टू वो भी थ्री है, माइनस dimension of intersection यानी कि टू, और यहाँ से आपको रिजल्ट मिलेगा फोर। तो इंटरसेक्शन की dimension आपको टू मिलती है और सम की फोर मिलती है, यानी कि ऑप्शन फोर ट्रू होगा।